प्रियमित्र यरुशालेम्थी किटलाक संदेश वाहको अंतियोख गया तेमा आगाबासे उबाथेने पवित्र आत्माथी प्रेराईने आगाही करी कि समग्र पृत्वी पर मोट्टो दुकाड पडशे समराट कलॉडियस ना समयमा ए दुकाड पड़ियो शिश्योय निरणे करियो के तेमना मानों दरेक शक्य तेटली मदद यहुद्यामा रेता भाई बहनोने मोकले त्यारे तेमने ते प्रमाणे करियो औने बार्नाबास तता साउलनी साथे मन्डडी ना आगेवानों पर राहत फालो मोकल्यो अब यह दर्शाविलो प्रसंग सामानिय इतिहास ना पुस्तकोमा पण नोधवामा आव्यो शिमित्र दुकाड बधे पड़े होतो पण यरुशालेम मा तेनी वधारे असरो थाई आती जयां प्रभुई सुख्रिस्तिने मन्डडी ने रंजाडवामा आवी आती औने वेर विखेर करिनाकवामा आवी आती दुकाड ना समय यरुशालेम शेहर माना विश्वास्योंने मददनी ताती जरूर आती अवे प्रारमनी मन्डडी मा ए समय एक बिजा माटे जे प्रेम आतोंने मित्र जे लागणी आती मददनी जे भावना आती ये किटली बदी नहद पात्राश केटली बदी नहद पात्र शे प्रभी इसु ख्रिष्टनी मन्डडी ए रिते एक तामा रहती हती इसु ख्रिष्टना अनु याईनु आ चिनह शे मित्र हवे सत्याविसाने 28 कलमों मा आपणने आगाबास नामनों संदेश वहक अत्वातों प्रभुदक जुवा माड़ेश आ दर्शाविचे मित्र के प्रभुदक को अत्वातों संदेश वहक को मात्र जुना करार माज हता इवु नदी परंतु आरंबनी मंडडी माँ पन हता एलोको विश्वास योने इश्वर नी इच्छा प्रगेट करता हता आने इश्वर ना बचनोंनु सिक्षन आपता हता हवे तमे मारी साते साते प्रिशितोंना कारिय ना बार्मा अध्यानी पहली कलम जुओ अत्याचार नी पराकाष्टा इस सिर्षक निचे प्रिशितों ना कारिया ना बारमा अधियानी पहली कलम में लख्यू छे कि इस समय दर्म्यान हेरोद राजा ए मंडडी ना किटलाक सब्व्यों नी सतावनी शरू करी हवे आ हेरोद राजा ए हेरोद अग्रिपा पहलो शे ये महान हेरोद नो पवत्र शे महान हेरोद ए इसुख्रिस्त ना जन्म समय इसुख्रिस्त नी कतल करवानो प्रयास करयो हतो ये तमने याद अशेज मित्र हेरोद ना कुटुम जेवू बिजू कोज कुटुम इश्वर दुश्मन बन्यों नोतु। हेरोद नाकोटुमनी एक पन व्यक्ति आपनी जान प्रमाणे इश्वरने शरने आवी नोती। याकोब प्रभी सुख्रिस्तनी मंडलीमा बिजो शहीद बन्यों। उमानूश्य मित्र के त्यारे प्रभी सुख्रिस्तना नाम ने खातर बिजा गणां मृत्ति उपा में आश्य। याकोब ने यहाने साचेज प्रभी सुख्रिस्न नामने लिदे दुख सहन करियू है रोदे याकोबनी कतल करी अने पाचरती यहानने तड़ी पार करवामा आवेव अवे त्रीजी कलम कैशे यहोदियोने ए गम्यूशेते जोईने तेने सतावनी चालू राखी अने पितर नी पन धर पकड करावी खमीर वगर नी रोटली खावाना परवाना समय दर्म्यान ए बन्यू प्रेशित याकोब नी तो कतल थेगे परन्तु प्रेशित पितर नो अबध अत्याचार मा थी शमतकारी कृते बचाव थो शेमित्र चोथी कलम कैशे पितर नी धर पकड करीने तेने जैल मा पुरुवा मा आवयो त्यारे चार-चार सैनी कोना चार जुथना चौकी पहरा नीचे तेने राखवा मा आवयो पास्खा परव पुरुथाई पची हैरोदे तेनो केस जाहेर मा चलाववा नी योजना घडिया ती अवे यहुद्यो आसमे येरुशालेम मा पास्खा परव उज्विरे आता हैरोद राजा ये पितर ने चौकी पहरा नीचे मुख्यो एक कज मानस ने साच ववा तमी जूओ चार चार सैनी को ना चार जूथो आहरोद राजा ने भी कशे कोई कावी ने पीतर ने चुड़ा भी जशे हैने साचे पीतर नो चुटकारो थवानों चे चमत कारी गृते जूओ पांच मी कलम तेथी पीतर ने जैल मा पुरुवा मा आवयोपान तेने माटे मंडडीना लोको इश्वर ने आग्रह पुरुवक प्रार्थना करता आता मंडडीना लोको आग्रह पुरुवक इश्वर ने प्रार्थना करवाला गया ये मात्र पोकार शब्दों न होता मित्र, एमनी प्रार्थना मां एमना रदयो हता, रदय, हवी ए निशंक शे के हेरोध राजानी योजना पितर ने फांसी आपपानियती परंतु विश्वास्यों पितर ना बचाव मांटे इश्वर ने प्रार्थना करता हता, मंडली ना ल अने इटले वारम वार अने भरोसा साथे इश्वर ने प्रार्थना करवीच चोई है, छटी कलम केचे पितर नो जैल माती छूटका रोई सिर्षक नीचे छटी कलम शू केचे, जे दिवसे हेरोध पितर ने लोकोनी समक्स लावानों आतो, तेनी आगली राते पितर बे चा अने जेलना दर्वाज आगड बे चोके दारो पेरो परता आता, सिमन पितर बे सैनिकोनी वच्च मां उंगी केवरी ते शके, अरे पितर तो गमे त्या गमे त्यारे उंगी जाए वो हतो, पन विचार करो कि आ बे सैनिको वच्चे पन ए शांती थी उंगी जवा माटे इश केटलो नक्कर विश्वास के इश्वर मने जरूर छोडाव शेज, अवे जुओ, साथी नव कलमो माश्रू बनेश, एक आ एक प्रभनो एक दूत त्या आविने उभरोयो, दूत ए पितर ने खबो हला विने जगाडियों ने कईू, जल्दी उभो था, पितर ना हाथ परनी सांकडो तरतज निकडी पड़ी, पची दूते कईू, तारो पट्टो बराबर बांदी ले, अने तारा बूट पेरी ले, पितर एम करियो एटले दूते कईू, तारो जबो पेरी ले, अने मारी पाचड आओ, पितर तेनी पाचड पाचड जलनी बार गयो, छता दूत जे क पर ना संदेशियाच देव दूतोंने अलोव किक शक्ति आपपामा आवीश पीतर ने लाग्यू के स्वपन जोई रहोश जाने के पीतर देव दूतनी पाजर-पाजर स्वपन वत गयो दसमी कलम मा लखियूशे थिवो ये चोकेदारोंनी प्रथम चोकी पसार करी पूर्ता सैनीको हता, पूर्ता पेरेगारो हता पूर्ता पेरेगारो अब याद राखो के आ बनाव बनी रहोशे त्यारे यरुशालिमनी मंड़ीना विश्वासे हो पीतर माटे प्रार्थना करी रहाच अने मंड़ीनी प्रार्थना नो सचोट उत्तर पन मड़ी गयो अग्यार मी कलम जुओ पशी पीतरने शू थायू अतु तेनी खबर पड़ी तेने कईू हवे मने खबर पड़ी कि ए बदू वास्तवी कतू पोताना दूतने मोकली ने प्रभुए मने हेरुदना हाथ माथी तेमस यहुदी लोगो मने जहे कई थवानी राज होता आता ते बदा दी बंचावी होष पीतरने अवे थरतज सुमझाए जाईशे के इश्वरे तेने छोड़ावी ज़े इश्वरे तेने छोड़ा व्योश, बार मी कलम जुईए, पोता नी परिस्थितिनों ख्याल करिने ते योहन मार्क नी माता मार्या ने गेर गयो, त्या घणा लोको इकत्रित्थाई प्रार्थना करता आता, इसु खृस्तनी मनली पासे आ समय अने आ पछी बिजा एक सो पचा स्वर्षुदी मित्र, कोई देवन नोतु, मार्क अनुसार सुपसेद देशना लेकक जौन मार्क नी मा मार्या नुगर विश्वास योने बेगा मलवा माटे पूर्तु विशाड़ा तो, अगर मा विश्वास यो पीतर ना छुटकारा माटे प्रार्थना करता वा बेगा अगर तीर थी पंदर कलमों जूशू, पीतर ये बाहर थी भानों खट खटावियो, एटले रोदा नामनी नौकर बारनों खुलवा गई, तेहने पीतर नो अवाज उडख्यो औने एटले खुस थाई गई, कि बारनों खोलिया वही ना आज, ए पाची अंदर दोड़ी के तेहने बोलियो अठी, पीतर बाहर उपा छे, तेहने कई, अरे ये तारू चस्की गई हुशे, पड़ तेहने पोता नी वाद पकड़ी राखी, तेहने जवाब आपयो, ये तो एनो दू उतर शे, जो यू तमे, बार मी कलम मा रोदा नामनी जे यूती छे, एना नामनो अर करवा दोड़ी गए, मंडडी जारे सिमवन पितर ना छुटकार माटे प्रार्थ ना करती यती, अने पितर नो अधभूत छुटकारों पन थोयो अतो, पन एवू बन्यू त्यारे आ लोकों ये वात मानता नथी, तमी ये जुवो, नती मानता, सु कह चे ये तो प्रभून दू तर शे, अवे पितर तो बारूनों खट-खटावानों चालूज राखे शे, बारूनों तो कोई खुलतूज नथी, कराण के बदा विश्वासे अंदरों अंदर चर्चा करवा लागी गया शे, के ये पितर शे, के पितर नो आतमा शे, सोड मी एने सत्तर मिकलम, ए दर बने बागे ना सव भायों ने अवाद कहे जो, एम कही ने ते तियांती बीजे क्यांक जतो रहो, विश्वास योने पोतानी आँखो पर विश्वास आवियो नहीं, पितर ने जोईने ये लोको आभाज बनी गया, एमनी प्रार्धना नो उत्तर आप्पामा आवियो शे, ये लोको आए मानी शक्या ने, अनि हवे तम्हें जुओ पितर शुकरे जे, पितर शेर नी बार निकली जाएशे, शेर नी बार निकली जाएशे, डार ने उगनिस कलम जोशो, सवार पड़ी त्यारे चोकी दारों मोट्टी मुझवण मा मुखाई गया आता, पितर नू थ पोकी दारों मुझवण नानकली नौती मित्रा, खासी मुटी हती, ये मने घेर घेर फरी ने तपास करी आशे, आखा शेर मा बधेच, नाका बंदी करी दीदी आशे, अनि हवे आँ हेरोद राजा शुकरेचे, ये जुओ तम्हें ठंडा कले जानों मानस, ये टलू ज नध खाकी कात, ये मानतों न थी, राजा हेरोद ये माटे पोताना सैनिकोंने जवाबदार ठेरवेच, पीतर नों चौकी पेरो भरनार सोडे सोड सैनिकोंने, आ हेरोद राजा मारी नंखावेच, अनि पछी ये त्यां थी काई सारिया जाईश, अवे मित्रा आपने जुश्व के इश्वरे राजा हेरोद ने जे प्रकाशा आतो छे, ते माटे इश्वर हेरोद ने जवाबदार ठेरवेच, विसमी कलम जुओ, हेरोद नू मरण ये सिर्षक नीचे, हेरोद तूर अने सिदून ना लोको पर घणा उक्रोधे बराया वतो, तेथी तेमनू प्रतिनी धी मंड़ हेरोद ने मडवा गयू, प्रथम तरे वोए मेल ना कारभारी ब्लास्तस ने पोता ना पक्ष्णो करी लिदो, पछी ते वोए हेरोद पासे जेने समाधान माटे विनंति करी, कारण हेरोद ना राज्य माथी तेमना देश ने अन्न पुर्वठो मरतो आतो, आतूर अने सिदोन ए शेरो स्वतंत्र शेरो आता, तेया एमनी पोतानी सरकार चालती हैती, परंतु ए बनने शेरो आर्थिक रिते यहुदिया उपर अवलंबता आता, आपने जानता ना थी मित्र, के राजा हेरोद ने तेमनी साथे 100 जगड़ो आतो, परंतु अवे एब ए शेरो प्रवचन करियों, आ हेरोद गर्विस्ट हतो, अभिमान थी फुलातो हतो, आ हेरोद सारो वक्ता पन हतो मित्र, लुको पिला हेरोद राजानी इश्ट्वर तरीके, अवे प्रसुंसा करेशे, जुओ तमे 22-23 कलमो, ति वो ये पोकार करियो, आतो मानस नहीं, पन देव बो जो यू तमे मित्रा, इश्वर तेमनो मैमा, तेमनो गवरव बिजाने लिवा दिता न थी, जेल मा थी पितरना चमत कारिक छुटकारा द्वारा, इश्वर नी प्रसुंसा करवानो राजा हेरोद देना कार करेव, अभि आ राजा हेरोद, लुको द्वारा इश्वर नो आई करेशे, इश्वर तेमना गवरव माट बाउज आस्थाबान चे मित्रा, बाउज आस्थाबान, इश्वर पोतानू गवरव साचवे छे, आ हेरोद नो मुरुत्तियू तमे विचार करो, केटलू बदू खतरनाक तू, केटलू बदू खतरनाक, अत्यंत पिडाकारक, अंदर थी बहारनी बाजू कीडा, हेरोद ने जीवतों ने जीवतों खाए गया, कल्पिशा काई छे एम रुत्तियू, खेर आगड़ 24 अने 25 कलमों जोईशू, इश्वर नू वचन प्रसर्तू रयू औने वृद्धी पामते गयू, बार्ना बाश अने सावूले तेमनू स तो पाण, तो पाण इसुख्रिस्तनी मंड़ी ने कोई नुक्षान थयू नहीं, एना बदले शू थयू, एना बदले मंड़ी मां वृद्धी थयू, हवी योहन मार्क बार्ना बाश अने सावूल साथे पाचो अन्तियोख जाईशू, तमने या दशे जमित्रके तेवो य एजी व्यक्तिने प्रभुई सुख्रिस्तनों सुख्रिस्त जणावे शे, शा माटे, एटला माटे है कि जे व्यक्तिने प्रभुई सुख्रिस्तनों सुख्रिस्त प्राप्त थायो शे, जे व्यक्ति ये तेनों स्विकार करियो शे, जे व्यक्ति प्रभुई सुख्रिस्त पुतानी माताने, पुताना पिताने, पुताना दिक्राने, पुतानी दिक्रीने, पुतानी बेनने, पुताना भायने, पुतानी पत्नीने, पुताना पतीने. अनि विजा सगास नहीं होने अडोश पडोश मा पोताना सह कर्मी होने जे जे व्यक्ति अनिया संप्रक्मा आवे प्रत्य व्यक्ति ने प्रभी सुख्रिस्त नो सुपसंदेश जणावेवगर रैशा के ने कारण के दुष्कर्मोना बंधनों माथी मुक्त थवा माटे पापोनी सिक्षा माथी मुक्त थवा माटे नो जे अनुभव एने थवश ए अनुभव द्वारा पवित्र आत्मा एने प्रेर्णा आपे शे अने इतला माटे व्यक्ति चुप बेसिस रही शक्ति नती एना जीव प्रभूईशु कृिष्त प्रति भिम्विप्थ आई शे अने ना मुख द्वारा प्रभूईशु कृिष्त नो शुपसंदेश प्रचार पामे शे। इटला माडे कि पापने कारणे नाष्ट मा जता जिव आतमाओ इसु खृष्टने शर्णे आवी ने नवू जीवन प्राप्त करे अनंत जीवन प्राप्त करे शुट तमे मित्र प्रभी सुख्रिस्ट ने शर्bery आविने एननत जीवन प्राप्त करिव शे, तमारा पापोनी माफी प्राप्त करी करी शे अनि शुट तमने नाश्मा जेता आत्माओ माटे इसुख्रिस्टना रदही माजे बोज शे, युँ बोज मळे वशे हुमानुशु मित्र के जे व्यक्ति प्रभुई सुख्रिस्त ने शर्णे आवी ने पापोनी माफी अने अनन्त जिवन प्राप्त करे शे एना रदहिमा पवित्र आतमा पापोने काराणे नाश्म जता जिवातमाओ माटे इसुख्रिस्त ना रदहिमा जे बोच चे ए बोच आपेशे जो तमारा रदेमा मित्र इबोज शे तो इबोज प्रमाणे अन्य लोकोंने प्रभुई सुक्रिष्णों सुपसंदे साथ पमाटे इश्वर तमारी सहाए करो कि अन्य लोकोंने करूछ दिए सुपसंदे अन्य लोकोंने झायो करते हैं